योगी सरकार एक करोड़ 75 लाग लोगों को देने जा रही दिवाली का उपहार सीधे बैंक एकाउंट में करेगी सिलंडर के पैसे का भुगता योगी सरकार पूरा करेगी अपना फ्री सिलंडर देने का वादा योगी सरकार उत्तर प्रिदेश की एक करोड 75 लाग जनता को दिवाली का उपाहर देने का प्लान बना रही है सरकार का प्लान है एक करोड 75 लाग लोगों के एकाउंट में सीधे पैसे बेजने का सूत्रों की माने तो योगी सरकार दिवाली के बाद उपहार की दूसरी किस्तो होली में देने का भी विचार कर रही है दरसल योगी सरकार अपना 2022 विदानसभा चुनाओ में किया वादा पूरा करने के फाइनल मोड में आ चुकी है चुनाओ के वक्त बाश्पा ने वादा किया था कि उज्वलाव योजना के लाभार्तियों को हर साल दो LPG सिलन्डर मुप्तम में दिया जाएगा हलाकी चुनाओ को लगबग देर साल बीचानी के बाद तक योगी सरकार ने एक भी सिलन्डर मुप्तम में नहीं दिया लेकिन अब योगी सरकार ने वादे को पूरा करने की ठान ली है हलाकि सूत्रों की मुताबिक योगी सरकार ने वादे में कुछ बदलाओ कर दिया है सरकार सिलेंडर मुप्त देने की बजाए सिलेंडर का पैसा सीधा लाबार्तियों के खाते में डालने का विचार कर रही है सूत्रों की मुताबिक सरकार का प्लान है कि घरेलू LPG सिलेंडर की कीमत 1144 रुपए है एसे में 230 रुपया केंडर सफसिटी काट कर सरकार लाबार्तियों को पहली किस्त में 914 रुपए 50 पैसे देगी उपार की किस्त पाने के लिए लाबार्तियों के एकाउंट से आधार कार्ड लिंक होना जरूरी शर्त रखा गया है माना जा रहा है कि सरकार दिवाली में पहली किस्त देने के बाद होली में दूसरी किस्त भी रिलीश करेंगी आपको बता दी कि बाश्वा ने 2022 के विदान सभा चुनाओ में उज्वला योजना के लाबर्तियों को हर साल दो सिलंडर मुप्त में देने की घोशड़ा की थी पार्मुले पर विचार कर रही है सरकार के इस वादे को लेकर बस्पा विदायक उमा संकर सिंग और कॉंग्रेस विदायक आराद नमिश्रा उर्फ मोना विदान सभा में सवाल उठा चुके हैं लेकिन माना जा रहा है कि सरकार 2024 चुनाओ का इंतिजार कर रही थी और वह अब चुनाओ से पहले दिवाली और होली पर दो किस्ते दे कर उसे भुनाने के प्लान में है 2014 के बाद LPG सिलंडर की किमते लगातार बढ़ने से जनता तरस्त है 400 वाला सिलंडर 1144 में विक रहा है सब सिटी के नाप पर जनता को क्या फैदा मिल रहा है ये जनता बखुबी जानती है Bureau Report NTV भारत